Hello everyone, this is Amar और आज फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पढ़ाई लिखाई में। और जैसे कि हमारी New Stepping Stone सीरीज चल रही है, उसका एक और नया चैप्टर लेके आए हैं। आज हम बात करेंगे हमारे नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 15 द Courage के बारे में। Courage एक बहुत ही फंटास्टिक चैप्टर है। ये छोटी की बेसिकली एक पोएम है। तो जैसे ये पोएम है तो पोएम कुछ बच्चों को कंप्लेंट रहती है कि इजीली समझ में नहीं आती, तो इसीलिए सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी समरी के बारे में। इस चैप्टर की समरी अगर समझ में आ जाती है तो एग्जाम में हम क्वेश्चन बना के भी लिख पाते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी समरी के बारे में। बहुत, बेसिकली बहुत आ, अच्छी सी पोएम है, थोड़ा समझने की कोशिश करेगा। और जिसको समझ में नहीं आती है आप कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन डाल देना, कोशिश करूंगा कि आ, तुरंत के तुरंत आपके रिप्लाई हो सके। यह है the poet awakes one November morning. एक दिन जब जो है पोइट जो है नवंबर की मॉर्निंग, एक नवंबर का टाइम चल रहा है, पोइट जो है आ, उठते हैं एक मॉर्निंग के टाइम पे। And it's surprise to see, ये बहुत ज्यादा सरप्राइज हो जाते हैं देखकर एक एप्पल ब्लूजम, या एप्पल ब्लूजम से थोड़ा सा कंफ्यूजन यहाँ क्रिएट हो सकती है। चैप्टर में भी ये जो वर्ड आया है ब्लूजम, ब्लूजम का मतलब आया है फ्लावर। एक एप्पल का जो फ्लावर है वो पेड़ पर खिला हुआ है, मतलब पेड़ पर खुला हुआ है। और एक सरप्राइज वाली बात यह है कि this is the time of November, ये एक नवंबर का टाइम चल रहा है, बट उसके बावजूद भी मतलब जो फूल है वो खिल चुका है। द एप्पल ब्लूजम साइन, जो एप्पल का ब्लूजम है, जो एप्पल का फूल है वो साइन करता है लाइक एन एंजल, एक एंजल की तरह जो है बहुत ज्यादा उसको अट्रैक्ट कर रहा होता है। बैकॉन्स टू पोएट, बैकॉन्स का मतलब होता है इशारा करना। वैसे यहाँ पे जो मतलब दे रखा है वो अट्रैक्ट करने के लिए, लेकिन बैकॉन्स का मतलब होता है इशारा करना। जैसे अगर आप कभी ट्रांसलेट कर रहे हो और आपको समझ में आया कि हाँ वो मुझे इशारा कर रहा था, तो ही वाज बैकॉनिंग मी, ठीक है ना। तो यहाँ बैकॉन का मतलब इशारा करना होता है। While the poet asks the blossom whether it has mistaken the season to spring, जबकि ये पोएट जो है ब्लूजम से पूछता है शायद आपने इसे गलती से जो है स्प्रिंग समझ लिया, क्योंकि स्प्रिंग के टाइम पे जो एप्पल ब्लूजम्स होते हैं वो खिलते हैं। बट यहाँ क्वेश्चन आपके माइंड में आ सकता है सर विंटर के टाइम पे भी हमें एप्पल आराम से खेलने का मतलब खाने को मिल जाते हैं, सब कुछ हो जाता है, तो ये स्प्रिंग के टाइम पे क्यों होता है? एक्चुअली जो हम जो फ्रूट जो हमें खेल मिल रहे हैं, अगर आप अभी मैंगो सर्च करने जाओगे ना तो मार्केट में मैंगो भी आपको मिल जाएगा, लेकिन ये मैटर नहीं करता कि वो जो है फ्रेश होगा। क्या होता है कि हम कार्बोहाइड्रेट से उसको कवर करके रख देते हैं और महीनों के बाद भी इसको यूज कर लेते हैं। तो सेम चीजें जो है हम आज के टाइम यूज कर रहे होते हैं। The blossom replies that uh, it has uh, come early, वो जो है जल्दी आ गया है। Knowing the danger it has to face, वो जानता है कि कितने खतरों को, वो सारे खतरों के बारे में जानता है जो उसको फेस करने हैं। So that it can hear sound, इसीलिए वो क्या कर रहा है, साउंड को सुन रहा है, साउंड को सुन सकता है। सी साइट, साइट्स जो मतलब आसपास के जो भी सीन्स हैं, जो दृश्य हैं, उनको देख सकता है, एक्सपीरियंस कर सकता है दैट नन अदर विल, जो दूसरे जो ब्लूजम्स के फूल होंगे कभी एक्सपीरियंस नहीं कर पाएंगे, लेकिन वो उस चीज को एक्सपीरियंस कर पा रहा है। क्यों? क्योंकि उसने Courage दिखाया है, उसने साहस दिखाया है। मतलब इस चिल, जो बहुत ज्यादा चिल विंटर है ना, नवंबर का टाइम है, जैसे इस समय अभी हमारी जो है जनवरी चल रही है, जनवरी में कितनी ठंड पड़ रही है, तो नवंबर के टाइम में भी बहुत सारी ठंड पड़ रही होती है। तो वहां पर वो ये दिखाता है कि मैंने Courage दिखाया है, मैंने एक साहस दिखाया है, मैंने हिम्मत दिखाई है कि मैं यहाँ पे आया हूं, तो जो कुछ भी मैं एक्सपीरियंस कर रहा हूं, जो कुछ मैं देख सकता हूं, जो कुछ मैं सुन सकता हूं, जो दूसरे जो फूल होंगे वो कभी ऐसा नहीं कर पाएंगे।
द ब्लूजम नोज, जो ब्लूजम है, ब्लूजम का जो ट्री है वो ये अच्छे से जान, जानता है कि that when the poet awaken one morning, अगली सुबह जब पोइट या एक सुबह जब पोइट जब जागेगा, it will see the blossom has gone, कि वो देखेगा कि जो ब्लूजम का पेड़ है, मतलब जो फूल है, एप्पल का जो फूल था वो जा चुका है। इसलिए वो रिक्वेस्ट करता है पोइट, पोइट से write a few lines of a poetry for him, कि मतलब उसके लिए कुछ पोइट्री की कुछ लाइन्स को लिख लें। उसके री-, अब रीजन क्या है, अगर आपसे पूछा जाता है कभी कि what is the importance of the poetry, what is the importance of literature, जैसे अ, अगर आप शेक्सपियर की एक पर्टिकुलर पोएम है, अ, नाम मैं बोल रहा हूँ, उसमें सिंपल सा यह है कि अगर आ, मरने के बाद भी जिंदा रहने के सिर्फ दो ही तरीके हैं, या तो आप बहुत कुछ अच्छा लिख जाते हो या बहुत कुछ अच्छा कर जाते हो। जैसे लाइक महात्मा गांधी, उन्होंने जो है अपना पूरा जीवन किसमें लगा दिया, उन्होंने अपना पूरा का पूरा जीवन जो है भारत को आज़ाद करने में लगा दिया। अब सारे के सारे जो लोग हैं उनको याद करते हैं, मतलब उनकी डेथ के बाद भी वो मतलब जिंदा हैं। या अब विलियम शेक्सपियर को हम लोग देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, जानते हैं, विलियम शेक्सपियर ऐसा या विलियम शेक्सपियर जैसे बहुत सारे जो पोइट हैं या जो राइटर्स हैं वो ऐसा लिख गए हैं जो उनके बारे में जिनको कभी भूला नहीं जा सकता। तो इसीलिए अगर आप बहुत मरने के बाद भी जीने की तमन्ना रखना चाहते हो तो या तो बहुत अच्छा लिख जाओ या बहुत अच्छा कुछ कर जाओ जिससे लोग आपको फॉलो करें, आपको याद रखें, है ना। तो वही जो चीज़ है, इसलिए वो पोएट जो ब्लूजम है वो ये जानता है कि एक दिन ऐसा आएगा कि वो जो है नहीं रहेगा, तो इसीलिए वो पोएट से रिक्वेस्ट कर रहा है कि उसके बारे में कुछ पोएट्री की लाइन लिख दो। तो ये जो पर्टिकुलर बेसिकली जो वो पोएम है हमारी द Courage, वो इसीलिए है कि ये है कि मतलब आ, कुछ आ, अगर आप कुछ करना चाहते हो तो आपको क, जो है Courage दिखाना पड़ेगा। उसने चिल विंटर में आने का Courage दिखाया जिससे वो बहुत सारी एक्सपीरियंस ले पाया, कुछ उस पर्टिकुलर साउंड को सुन पाया जो मतलब आ, क्या होता है, जैसे बेसिकली मिथ होती है, मिथ से क्या होता है कि मतलब एक अजम्पशन है माइंड में मान लिया। जैसे अगर देखा जाए जिस कभी टाइम में आपने देखा होगा, अगर आप क्रिकेट बहुत अच्छा खेलते हो, जानते हो क्रिकेट के बारे में, कि वीरेंद्र सहवाग ने पहली बार ट्रिपल सेंचुरी लगाई थी टेस्ट मैच में। उससे पहले एक मिथ हुआ करती थी, कोई नहीं लगा सकता। वनडे मैच में डबल सेंचुरी लगाना एक मिथ हुआ करती, लेकिन सचिन तेंदुलकर ने उसको तोड़ दिया। एक सेंचुरी क्रिएट कर पाना ट्वेंटी ट्वेंटी में बहुत था, लेकिन बहुत सारे जो क्रिकेटर थे उन्होंने जो उस चीज़ को तोड़ दिया। कोई सब लोग कहते थे शाहिद अफरीदी का रिकॉर्ड जो है कोई नहीं तोड़ पाएगा, लेकिन उसको जो है युवराज सिंह ने तोड़ा। तो मतलब ये क्या एक मिथ है कि हमारे माइंड में अजम्पशन बने हुए, ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन उसको क्रॉस करने के लिए हमें क्या चाहिए, Courage चाहिए। तो ये जो पर्टिकुलर जो पोइट ने यहाँ पे ब्लूजम्स का एग्जाम्पल देके हमें बताया कि अगर ऐसा नहीं कि दूसरों की बातों को सुन के हम सब चीज सारे मतलब अपने डिसीजन ले लें, एक्चुअली हमें करना क्या है कि हमें चीजों को समझना चाहिए और उससे उसे ब्रेकआउट करने के लिए अपना Courage दिखाना, मतलब अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहिए। ओके, तो ये पर्टिकुलर इसका एक्सप्लेनेशन हो जाता है, ये हमारी समरी हो जाती है। अब बात करते हैं कि क्वेश्चंस के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे मैंने हम रीड एंड राइट के क्वेश्चन लेते हैं। इसके तीन क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिए हुए हैं। पहले हम इन तीन क्वेश्चन के आंसर्स देखेंगे, उसके बाद में नेक्स्ट पे पढ़ेंगे। तो पहला जो हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है, Why was the poet surprised to see the apple blossom? जो पोइट था वो क्यों सरप्राइज था एप्पल ब्लूजम्स को देख के, ठीक है। तो इसके आंसर्स के लिए सिंपल यहाँ हो सकता है The poet was surprise to see the blossoms. Blossom को देख के वो बहुत ज्यादा सरप्राइज हो चुका था बिकॉज इट वाज विंटर, क्योंकि ये विंटर सीजन थी and not a season for apples. ये सीजन जो है एप्पल्स के लिए नहीं होती हैं, इसलिए वो पोइट थे वो क्या हो रखे थे, वो सरप्राइज हो गए थे उसे देख के कि यार ये कैसा हो गया, ये कैसे हुआ। एंड नेक्स्ट पार्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट जो क्वेश्चन दे रखा है वो है what What does the poet use in the first stanza to bring out the contrast between the branch and blossom? यहाँ पे ब्रांच और ब्लूजम्स के बीच में एक कॉन्ट्रास्ट दिया है। कॉन्ट्रास्ट का मतलब है दो अपोजिट वर्ड पोइट ने यूज करे हैं और आपको बताने हैं कि वो कौन-कौन से पोइट है। मतलब एक जो ब्रांच होती है, है ना, जितना होता है, और जो ब्लूजम्स है, जो पेड़, जो फूल है, उन दोनों के बीच में क्या कॉन्ट्रास्ट उन्होंने लगाया, ये कौन सा वर्ड इन्होंने यूज किया हुआ है। तो इसके लिए हम यहाँ पे आंसर देखते हैं। The branch is describe as bleak as night, मतलब ऐसी इतनी मतलब, मतलब काली है जैसे कि नाइट होती है, और ब्लूजम जो है ग्लीम चमक रहा है द एक्सीडेंट की तरह, मतलब एक बहुत शानदार तरीके से उसमें मतलब एक अट्रैक्शन है, वो चमक रहा होता है। और जबकि ब्रांचेज जो है मतलब ठंड की वजह से वो क्या हो गई, जो ब्लैकिश हो चुकी हैं, ब्लैक पड़ रही हैं। तो ऐसे ही हमारा थर्ड क्वेश्चन आ रखा है, what foolishness at the blossom made according to the poet. Poet के अकॉर्डिंग फूल ने क्या गलती की है, क्या मूर्खता की है, है ना। तो according to poet the apple blossom had mistaken winter for spring, मतलब शायद उसने गलती से विंटर को स्प्रिंग समझ लिया और वो थोड़ा जल्दी आ गया है, ये उसने आ, क्या किया है, ये आ, गलती हुई है उससे, ठीक है। तो ये हमारे तीन क्वेश्चन यहाँ हो जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं अगले तीन क्वेश्चंस के बारे में। टोटली छह क्वेश्चन दिए हैं रीड एंड राइट में। तो यहाँ पे फिफ्थ जो हमारा क्वेश्चन आ रखा है, how did the blossom respond to the poet's query. Poet की क्वेरी पे, मतलब पोइट के क्वेश्चन पे जो ब्लूजम है वो कैसे रिप्लाई करता है। तो यहाँ पे the blossom replied that it did not fear, कि उसको डर नहीं है। The winter has winter as it was a pioneer, कि वो एक पायनियर है। पायनियर का मतलब होता है जो मार्गदर्शन होते हैं, जो गाइड होते हैं। मतलब आपने देखा होगा जो लीडर हैं, पॉलिटिकल्स हैं, पॉलिटिक जो हमारे जो पॉलिटिशियन होते हैं वो क्या होते हैं, वो एक पायनियर होता है। लाइक पायनियर का क्या मतलब है कि मतलब एक व्यक्ति जिसको दूसरे लोग फॉलो कर रहे हैं, मतलब एक व्यक्ति जो मार्गदर्शक है, सबको मार्गदर्शन मार्ग दिखा रहा है, एक गाइड है, गाइड कर रहा है, उसको सब लोग फॉलो कर रहे हैं, तो उसको पायनियर बोलते हैं। मतलब क्या है, वो एक पायनियर है कि वो एक एग्जाम्पल सेट करेगा दूसरे जो ब्लूजम्स हैं, दूसरे जो एप्पल ब्लूजम्स होंगे उनके लिए वो पायनियर साबित होगा, उनके लिए वो एक एग्जाम्पल सेट करने वाला है। तो इसीलिए वो अपने आप को पायनियर मानता है और कहता है उसे बिल्कुल जरा भी डर नहीं होता। अब दूसरा जो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन आता है, suggest one word to describe the blossoms attitude toward the circumstance. इस सर्कमस्टेंसेस के अकॉर्डिंग जो ब्लूजम्स का जो एटीट्यूड है वो क्या है वो हमें बताना है, और वो भी सिर्फ एक वर्ड में बताना है। तो according to me the the word is a prepared. यहाँ पे prepared word that is the best one, क्योंकि वो क्या है, वो पहले से सब कुछ प्रिपेयर करने करके वो उसने डिसीजन लिया था। देखो एक्चुअल में क्या होता है कि यहाँ हर जगह पे हिम्मत दिखाना ही जरूरी नहीं होता। हिम्मत के संग अगर आप प्रिपरेशन करते हो, प्लान करते हो, उसके बाद उसको एग्जीक्यूट करते हो, तब आपको सक्सेस मिलने के चांसेस होते हैं। ये नहीं कि हाँ बस आंख बंद करिए, अरे मैं तो बहुत हिम्मत वाला हूँ और जाके आपने आग में कूद पड़े तो क्या होगा, मतलब आप जल के खत्म हो जाओगे। बट आपको देखा कि हाँ कुछ एक्सपेरिमेंट करने वाले हो, आपको देखा कि आप अरे यार मेरा बहुत हिम्मत है, मैं छत से कूद सकता हूँ, आप गए और छत से कूद लिया, आपने अपने पैर तुड़वा लिए, कोई हिम्मत हुई नहीं ना। तो बट कहने का मतलब है कि आप कुछ पूरे पूरी तरह से प्लान बनाते हो, अपने आप को प्रिपेयर करते हो, चीज़ों को जज करते हो, एनालाइज करते हो। पहले क्या होता है कि कोई नया काम करने से पहले, कुछ एक्शन लेने से पहले हमें एक डाटा बनाना पड़ता है कि एक्चुअली ये, ये हमारी जो है प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ये डिफिकल्टीज हैं, इस टाइप के हर्डल्स हैं और इनको सॉल्व करने के लिए, इसको सॉर्ट आउट करने के लिए ये ये प्लान्स मेरे पास में पूरे प्रिपरेशन के बाद आप कोई काम करते हो विद Courage, तो वो आप में सक्सेस मिलते हैं। बट आंख बंद करके आग में कूद जाना तो, तो बेवकूफ़ी होती है। तो यहाँ पे उसने अपने आप को प्रिपेयर किया था, इसीलिए वो विंटर में आ पाया था, इतनी टाइम तक सर्वाइव कर पाया, उन्होंने सारे एक्सपीरियंस लिए, पोइट से रिक्वेस्ट कर पाया, पोइट से बात कर पाया, बहुत सारी चीजें वो पहले से प्रिपेयर करके आया। तो यहाँ पे जो वर्ड आता है प्रिपेयर, तो हो सकता है आप लोगों के अकॉर्डिंग कोई और वर्ड हो सकता है, या आप कहीं और किसी स्कूल से देख रहे हो तो आपके जो टीचर्स हैं उसके अकॉर्डिंग कोई और वर्ड हो सकता है, but for according to me the prepare is the best word for this. Okay, now the sixth question, The blossoms turn around the, all the negative aspect of it accidents into uh, positive one. How does it die? Blossoms turn कर देता है अपने सारे जो नेगेटिव एस्पेक्ट होते हैं। एस्पेक्ट का क्या मतलब होता है? एस्पेक्ट फॉर एग्जांपल जैसे हम कहते हैं ना, there is two aspect of a coin. एक कॉइन के दो एस्पेक्ट होते हैं, एक आपने देखा होगा एक तरफ हेड होता है, एक तरफ टेल होता है, तो हम एस्पेक्ट बोलते हैं, हिंदी में बोला जाता है इसको पहलू। तो जो भी हमारे उसके नेगेटिव एस्पेक्ट थे उसको कैसे वो पॉजिटिव एस्पेक्ट में चेंज कर पाता है और ये कैसे होता है, इसके बारे में बताना है। तो इसको मैंने बहुत लॉन्ग वे में लिखा हुआ है, अगर आपको प्रॉब्लम अगर लगती है या मतलब आपको शॉर्ट करना चाहो शॉर्ट कर सकते हो, मतलब अपनी लैंग्वेज में बनाना चाहो बना कर सकते हो, बट मैंने इसे पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देने की कोशिश की है जिससे आप जो आपके लिए हेल्पफुल हो सके। ओके, तो यहाँ पे ही ब्लूसम, सॉरी ये बाय मिस्टेक मैं यहाँ पे ही ब्लूसम हो गया क्योंकि यहाँ टी टाइप करना मैं भूल गया या टाइप करते टाइम पे मेरा टी रह गया है, तो that is the word is he नहीं है, यहाँ पे द ब्लूजम्स आएगा। ओके, सो आप ये अपने आप से करेक्ट कर लेना। The blossom had come out in the winter in a pioneer, एक पायनियर्स की तरह वो बाहर आता है, नोइंग जानते हुए that although it may not survive too long, कि वो बहुत लंबे समय तक सर्वाइव नहीं कर पाएगा, बहुत लंबे समय तक वो जिंदा नहीं रह पाएगा, वो अच्छे से ये बात को जानता है कि लेकिन उसके बाद में भी वो आया है। इट वुड सी, वो देखेगा, हियर सुनेगा, know what other apple blossom never would, जो वो जो वो सुन पाएगा, जो वो देख पाएगा, जो एक्सपीरियंस कर पाएगा, जो दूसरे जो ब्लूजम्स है वो कभी नहीं कर पाएंगे। This knowledge and the fact, ये जो नॉलेज और जो फैक्ट है that it had come prepared, ये कहता है कि मतलब वो प्रीपेयर्ड होकर आया हुआ, हेल्प करता है ब्लूजम्स को चेंज करने में, सारे निगेटिव एस्पेक्ट जितने भी निगेटिव एस्पेक्ट थे उनको पॉजिटिव एक्सीडेंट्स में चेंज करने के लिए। तो यहाँ पे हमारे रीड एंड राइट वाले क्वेश्चन हो जाते हैं। अब यहाँ पे कुछ हमें क्वेश्चन दिए हुए हैं जो रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट है, आप यहाँ पे देख, देख पाते हो कि एक्चुअल में यहाँ पे हमें तीन लाइन दी हुई है पोइट्री की, आपकी आपकी इसी बुक की पोइट्री से है। Upon a branch as bleak as night, it gleam excellent and my sight, a fairy uh, the beacon burning bright. तो इन तीन लाइन के बेसिस पे हमसे क्वेश्चन पूछे गए हुए ए बी सी, तीन क्वेश्चन हैं। पहला हमारा क्वेश्चन आ रहा है what is the what is it mention, यहाँ पे जो इट है वो क्यों मेंशन, किसके लिए मेंशन किया गया है वो बताना है। तो it is apple blossom, it किसके लिए बताया गया, that is the apple blossom. Second question हमारा what do the word excellent, जो एक्सीलेंट है एंड बेकन से क्या रिवील करते हैं मतलब अबाउट इट्स मूड्स के बारे में। तो excellent and beacon shows the happy and temperate mood, उनके पोएट जो ब्लूजम्स है उसके हैप्पी एंड टेम्परेट मूड को, टेम्परेट बोलते हैं जो विजेता वाला जो मूड है उसको शो कर रहे होते हैं।
थर्ड क्वेश्चन है what are the poet's feeling on its appearance. अपने उसके पोइट की क्या फीलिंग है उसको देखकर, उसके अपीयरेंस पे। The poet is surprised and worried, वो सरप्राइज हो जाता है, चिंतित हो जाता है फॉर द ब्लूजम्स के लिए। ऐसे हमारे पास में सेकंड, अ, जो है पर्टिकुलर वो, अ, दिया हुआ है यहाँ पे, अ, and so I dare and I shall see what none else see. ये दो लाइन हमें दी हुई हैं, उसके बेसिस पे हमें चार क्वेश्चन पूछे हुए हैं। What is T in the line, यहाँ पे टी नहीं है, अ, बाय मिस्टेक में ये आई वर्ड है, है ना, तो आई, अ, को, को कंसीडर करके हम ये क्वेश्चन देखते हैं। तो I in this, uh, in these line is the apple blossom, apple blossom है। How has the, uh, the speaker dared, कैसे स्पीकर डेयर्ड करता है? The speaker has dared to come out in the harsh winter through he spring blossom. Okay, and see, uh, वाला क्वेश्चन है what will the speaker see. Speaker जो है क्या देखता है, स्पीकर मतलब एप्पल ब्लूजम क्या सीखता है, क्या देख रहा होता है। The speaker will see what other blossom have never seen, वो दे-, देखता है कि जो दूसरे ब्लूजम नहीं देख पाएंगे। वैसे अगर आप इसको बड़ा करना चाहो तो, अ, कर सकते हो, बट यहाँ पे क्या होता है, मेरे पास रेस्ट्रिक्शन होती है कि हमें केवल इन्हीं लाइंस के बेसिस पे देना है। तो यहाँ पे सिंपल था I shall see what none shall see, जो दूसरे हैं वो नहीं देख पाएंगे। तो हमने क्या बोला, the speaker will see what other blossom have never seen. Okay, यहाँ पे डी है why is the why is it confident that other will not see, क्यों वो कॉन्फिडेंट है कि दूसरे नहीं देख पाएंगे। तो इसके लिए आंसर्स यहाँ पे थोड़ा सा लॉन्ग हुआ है। The speaker is confident that others would not, would not have seen it because he has come in the December या नवंबर और दिसंबर, विंटर में वो आ गया है। वेयर जो ब्लूजम्स होते हैं come out early in the April, April के टाइम पे वो आ रहे होते हैं क्योंकि वो आ गया दिसंबर में और बाकी आते हैं अप्रैल में। सो द विंटर साइट, जो विंटर साइट्स हैं दैट ही सी, जो वो देख रहा है, द अदर विल नेवर सी, वो उसको कभी भी नहीं देख पाएंगे। ओके, तो यहाँ पे एक हमारा ये कंप्लीट हो जाता है। एंड लास्ट पार्ट हमारा इसका ये जो है बचता है, यहाँ भी हमें तीन लाइंस यहाँ पे दी हुई हैं। What thou I pass before my time and perish in the cradle and the grime. तो इसके बेसिस पे हमसे तीन क्वेश्चन पूछे हुए हैं। वो who is the speaker, speaker कौन है? तो सिंपल था, स्पीकर तो वही एप्पल ब्लूजम है, क्योंकि एप्पल ब्लूजम्स ने, अ, एक जो पूरी, अ, पूरा का पूरी जो पोएम है वो एप्पल ब्लूजम्स के ऊपर है। सेकंड है express pass before my time, इसको एक्सप्लेन करना है तो क्या हो सकता है? Pass before my time means the blossom will, uh, withers and faded away, जो है मुरझा जाएगा, फेड अवे हो जाएगा। या, क्यों? बिफोर द नॉर्मल टाइम, अपने नॉर्मल टाइम से। In which, uh, apple blossom disappear, इसमें dis-, जो एप्पल ब्लूजम है वो डिसअपियर यानी गायब हो जाएगा। Since he has come out in the winter instead of usual spring, क्योंकि वो विंटर में आ गया है, क्योंकि उसे आना चाहिए था यूजुअल स्प्रिंग पे, ठीक है ना। यहाँ पे हमारा सी वाला आया, why will the speaker perish, यहाँ स्पीकर क्यों पेरिश हो जाएगा, क्यों मतलब पेरिश का मतलब वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। The speaker will perish because it it the apple blossom, क्योंकि एक एप्पल ब्लूजम है, ठीक है, और it, uh, it not made for the harsh winter, इसको ये विंटर के लिए नहीं बना है बट कि ये स्प्रिंग के लिए बना होता है। Now it is, it has come out in the winter, क्योंकि लेकिन ये फिर भी ये विंटर में आ चुका है। It will not survive the cold, ये सर्वाइव नहीं कर पाएगा कोल्ड के अंदर, तो इसीलिए क्या होगा कि ये वहां सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे ये हमारा चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाता है। और नाउ, uh, हमारा जो टाइम है फाइनली गुड बाय कहने का। तो finally thanks for being here. और वन एक सेकेंड आप रुक जाएगा, जैसे आप लोग हमेशा वीडियो को देख के चले जाते हैं, कोई लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करते, but at the last of the video I request you again and again, आप इस वीडियो को लाइक करके जाइएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब आगे बढ़िए करिएगा। मिलते हैं फिर किसी धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।